वजीराबाद के रामघाट पर इस वक्त मैं मौजूद हूं और ये राहत कैंप है जहां पर वो लोग जिनके घरों में पानी पहुंच चुका है वो लोग यहां से अब इन राहत शिविरों में शिफ्ट कर दिए गए हैं। आप बताइए, कब से हैं यहाँ पे आप लोग, कितने दिन हो गए?
करीब 3-4 रोज से ऊपर में है।
4 रोज से यहाँ राहत कैंप में है।
राहत कैंप।
सुविधा क्या क्या है?
कुछ नहीं है यहाँ, पानी तक भी नहीं मिल रहा है, कुछ नहीं है, ना लाइट है ना पानी है,
ना लाइट है, ना खाने की व्यवस्था है, ना पानी है, ना शौचालय था कल रात में लगा, उसमें पानी भी नहीं है। और बच्चे सब बहुत तड़प रहा है खाने के लिए, चाहे पानी पीने के लिए, हर चीज़ के लिए। लाइट
क्या बच्चों के आप बिस्किट वगैरह मिलता है आपको?
कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं मिलता है।
नहीं मिलता है,
बच्चा लोग को भूखे भी सब
जी बताइए।
नहीं, कुछ भी नहीं मिल रहा,
कोई सुविधा नहीं, कोई सुविधा नहीं,
कोई सुविधा नहीं। कल बोल के गए कि हम खाना 10 बजे तक ला देंगे, रात भर सारे बच्चे भूखे हैं, सियाने भूखे हैं, सारे के सारे।
कौन बोला?
ये ABP news वाले आके बोल के गए।
कब क्या क्या और सुविधा मिल रही है आपको खाने पीने की, रहने की?
दाल चावल मिले थे खाली सुबह के टाइम में, तो 1-12-1 बजे दाल चावल मिले बस, अभी तो कुछ भी नहीं मिला।
यहाँ पे लाइट रहती है, ये जो मास्ट है चल रहा है?
नहीं, बंद है।
किसने लाइट कटवा?
पंकज पुष्कर ने ये लाइट कटवा दी।
क्यों कटवा दिया?
ये लाइट जैसे हम लोग ताल के लेते हैं कभी कभी, हाँ, इसलिए।
आप कौन साहब हैं?
मैं SDM office से।
अरे SDM office से, बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे आपने देखा कि बाढ़ पीड़ित लोग लगातार कह रहे हैं कि इनके पास कोई सामान नहीं पहुँच रहा है वक्त पर, क्या क्या सुविधा, क्या इंतजाम है?
सारी व्यवस्था जारी है।
आपके सामने लोग हैं, देखिए ये कह रहे हैं सारी व्यवस्था जारी है, आप कह रहे हैं कुछ नहीं। चलिए इनसे पूछ लेते हैं। आप ये SDM office से हैं, आप कह रहे हैं कुछ नहीं मिल रहा है और ये कह रहे हैं सारी व्यवस्था।
क्या मिल रहा है? बच्चे से पूछ लो, छोटे छोटे बच्चे हैं।
SDM साहब के नुमाइंदे हैं आप जवाब दीजिए। बच्चों को बिस्किट तक नहीं मिला, पानी नहीं मिला, खाना नहीं मिला,
सारे कुछ अरेंजमेंट करा रहे हैं, आ रहे हैं पीछे से, करवा रहे हैं सब। साहब ने जारी कर दिया आदेश।
नहीं, देरी किस बात की हो रही?
नहीं, एक्चुअली में जो भैया हम दिलवा रहे हैं, करवा रहे हैं हम जो भी हम।
आप 3 दिन से भूखे हैं?
हाँ, तो खाना नहीं आया, 3 दिन से हम लोग ऊपर है, अभी तक खाना हमको नहीं मिला।
लाइट नहीं है तो उसी में कैसे अंधेरा में पिलुआ मकोड़ी
ये
व्यवस्था है। सुनो मेरी बहुत बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये खाली यहाँ की बात नहीं है, बाकी औरों के हर जगह के अरेंजमेंट करना पड़ रहा है, पूरी मतलब पूरे एरिया का करना पड़ रहा है। ये देखो ना, अब यहाँ भी कर रहे हैं भैया, अब आ रहे हैं। मैं
ऐसी सिचुएशन में आप पर सवाल नहीं उठा रहा, लेकिन मैं जब यहाँ पहुँचा और मुझे निरीक्षण में बातचीत में ये पता लग रहा है किसी को कुछ नहीं मिल रहा, तो मैं कैसे मानूँ कि आपके इंतजाम बहुत अच्छे हैं?
नहीं, इंतजाम अच्छे हैं, लेकिन बाकी और बुराड़ी एरिया भी है और बस बहुत लंबा एरिया हमारा, यहाँ से वहाँ तक पूरा एरिया सारा बुराड़ी तक।
कितने जगहों पर आप लोग बनाए हुए हैं और इंतजाम दे रहे हैं?
4 से 5 जगह ये टेंट लगे हुए हैं सारे, बहुत सारे टेंट लगे हुए हैं हमारे।
तो यहाँ पर खाना पीना और दूसरे सुख सुविधा कब पहुँचे?
मैं बात करता हूँ अभी साहब।
किससे बात करेंगे?
मैं अभी SDM साहब से बात करता हूँ भैया। मैं अभी
ये जो लाइट है, लाइट भी यहाँ नहीं जल रही, सांप बिच्छू।
हमारे बहुत अच्छे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, रात को भी यहीं रहे हैं और सारी जिम्मेवारी के साथ सारे अधिकारी जितने भी हमारे सब लगे हुए हैं।
नहीं, अरे दुनिया दुनिया में एसडीएम साहब काम कर रहे होंगे, सारे लोग काम कर रहे होंगे, लेकिन मैं तो इस राहत शिविर की बात कर रहा हूँ।
यहाँ की अब देखो ये सीवर लगवाए हमने, तब तक अभी रातों रात लगवाए हमने, हैं।
अभी तक पानी का व्यवस्था नहीं, अभी तक पानी नहीं आया।
पीने के लिए तो जमुना के पानी पी रहे हैं, पानी नहीं है।
जमुना का पानी पी रहे, पानी निकाल निकाल के, और क्या करे, मजबूरी है मेरे पास में।
लगवा दो, अंधेरा में पिलुआ मकोड़ी बच्चे सबके काटते।
साफ तौर पर बहुत सारी समस्याएं हैं, लेकिन एसडीएम साहब के नुमाइंदे हैं, उनका साफ तौर पर कहना है कि बहुत जल्द से जल्द हमारे दखल के बाद जो तमाम सुख सुविधाएं हैं वो यहाँ पर कर दी जाएंगी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि अगर यहाँ पर लाइट नहीं जल रही है तो अंधेरा होते ही यहाँ पर सांप, बिच्छू और दूसरे जहरीले जानवरों के आने का डर है। ऐसे में साफ तौर पर सवाल उठ रहे हैं कि लगातार कि इस राहत शिविर में आखिर क्यों लोगों को वो बेसिक सुविधाएं ही नहीं दी जा रही हैं जो उन्हें चाहिए।